इस जागरन फोरम में प्रमुक रूप से उपस्टित उत्तरप्रदेश की राजिपाल स्री मत्री अनंदी बैन पटेश जी दैनिक जागरन समू के शेयर मैं श्री महंदर महान गुप्ट जी प्रमुक संपादक स्री संजे गुप्ट जी गर्मान नते की गर्म, देवियों और सचनु आज इस कारकम में आने पर मुझे लगबख दस मिनट की बीदी लेकिन मैं संजे जी से पूच रहा था कि इस कारकम के आयोजन में भी जो है लगबख एक बरस की बीदी इस कारकम की कलपना हम लोगों ने पिछले वरस्ती थी इस्थान भी ते हुगा था लेकिन दुरभाग से कोरोना महामारी के कारण वो सभी कारकम इस्तकित होते गए और सच्पुत में देखा जाये तो ये विश्व्यापी महामारी के कारण जो विकास पत्पर या विकास की यात्राएं हैं मान और समाज की उसमें भी कहीं ने कहीं ब्रेक लगा वो भी बहुत पीछी लेकिन कोरोना भी गया नहीं सावधान भी हम सबको रहना है महेंदर मोहन जी और इस दैने करणा परिवास से मेरा वरसों का सम्मान इसलिए नहीं कि मैं कानपुर्का हूं बल्कि अन्न कई कारण स्वग्डी नरेन मोहन जी जब मैं राजसवा में था तो बेरे सही होगी है और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा और सही माइने में जब हम कानपुर्से दिल्ली के लिए जब हम दोनों लोग चलते देख लगनव से चलती है उन दिनों इसमें बात करना है आज भी है तो उसमें इसका अराइवर काइम लगनों से चलकर करके कानपुर्स में लगनपुर्स पांच वजे दिपांच चलती है तो नरेन मोहन जी जब आते थे अपना टिफिन लाते और मुझे कभी भी आज तक जब भी उन्हों से साथ में ट्रैविल किया है तो मुझे पेन के खाने से हमेशा बंचित रखा अग्रे पूर्वग कोविन जी आज राज्त्री का भोजन आप हमारे साथ ही करें और मुझे टिफिन दिखा चुके तो मैं कहता था आप अपने लिए लायों ना करो नहीं नहीं मैं कई लोगों के लायों मैं आप लिए उनसे बरावर सब पर राजसभा में हमें एक दूसर के सायोगी रहे एक दूसर से सीखा बाइक मैं कहूंगा कि मैंना मुझे अधिक सीखा और एक बड़ा एक जिस प्रस्ट भूमी से मैं आता हूं और वो जिस प्रस्ट भूमी से निकले उसमें जमीन आसमान का तो मैं ग्रामियर परिवेश से निकल करके आया हूं और वो एक साधन संपन्न और प्रतिस्ठिक परिवार में जन्मे और महां से आगे बढ़े एक चीज जो उन्होंने मुझे दी वो मुझे जाग करता हूं कभी कभी हम कहते थे जाओ हम लोग राजसवान मिलते थे तो मुझे परातर जब बैठे होती थी उसमें कहते थे कि कुविंजी आज हम लोग प्रदान मंत्री जी से मिलेंगे आटल जी प्रधानमंत्री वह अकर कि तो में ने कह भी एक रोटो कोल होता है अपने समय लिया है क्या है फिसम्तjee कि shouldn very behavior कि अपनि यह श्राघ्ष तो मुझे ले जाते लुखार तो लोग कहते थे नहीं आज हो पाएगी मुलासाथ नहीं हो पाएगी तिकल होगी तो मैं उनको यह कहता था हाँ वो मुझे कहते थे मैं कहता था कि आप बार बार प्रदानमंत्री जी से क्यों मिलने की भाद तो कहते थे कि देखो मैंने एक बात और कुछ है आपको संकुष नहीं रखता है बार बार प्रदानमंत्री जीसे देश के प्रदानमंत्री से मिलने को तो उनोंने कहा कि कोई कि कि वी इंसान हैं हम थोनों बराबर हुए कि किस बात का सबकुर्ण किस बात का वहारे प्रदानमन्कीं है मैं देशका नागलिक हूँ यह उनकी जो सोच थी को सोच और में आज भी याद करता हूँ कि उससे विप्ति का जो मनोबल है, कान्पिदेंस लेविल है, उसको कितना उपर दिया हुआ मैंने मुवान जी, इस पूरे परिवार से मेरा सम्मंदरा और ये केवल कारण है जिसके कारण मैं इस मीडिया समू के कार्काल में आया, ये मैंन मौन जी जब मैं राजसभा का सांसत था, ये भी थे सांसत, कि देवर हम दोनों अलग अलग पार्टी से, लेकिन पढ़ उसी, साउथ अजनु में में रेपन और पच्पन में रहता था और वही साथ जो है वो सत्तामन में इसमें कि मैं मेरा राजसभा का कार्काल पहले बीच चुका था, उसमें वो आतार चाहिए, इस प्रकार का एक जो जुडाव रहा है, वर्सों तक का, और उसके पश्चा था, और वो सम्मंद जो है, उसको इन लोगों ने भी निभाया और मैं भी प्रयास करता रहता हूँ, कि मैं भी निभा सकूँ, ये जो पारस पर एक सम्मंद विक्तियों के होते हैं, वो उसकी एक अनूठी कहानी होती है, उसका एक अलग से संयोग होता है, उसकी अलग से केमिस्टी होती है और यह आपको कहां से कहां तक ले जाती है और क्या से क्या आपको बना जेती है और क्या से क्या सीखने को मजबूर करती है कि इस प्रस्ट भूमी में मैं अब अपनी बात सुन करता हूं अपनी इस यात्रा के दोरान मुझे बावा विशुनाद के दिब्रदर्शन का सोभाग मिला सही माइने में वारा नसीख या बनारस हम कहें उसकी पैंचान ही जो है उबावा विशुनाद से मागंगा की संध्या आलती में भाग लेने का उसर भी मिला बावा विशुनाद से सभी देशबासियों से मैंने स्वास्त और सम्रद्धी का आसिरवाद प्राप्त किया मैं स्वयम को करतार्थ अनभो करता पिछले द्रश्पत्वार के दिन पूरे देश बर्मे और पूरे याईयों कहें पूरे विश्व में सरध्धाल्मों ने महाशुरात्री का परविमित मना जा, हम सब जानते हैं कि शिव का अर्थी ही होता है कल्या, मुझे बताया गया है कि बनारस में एक और अनुठी परमपरा है, यहाँ परमपरा हैं बहुत हैं, लेकिन मैं केवल एक परमपरा का उलेख करना जाता ह। महाशुरात्री के अउसर पर सिव जी की बारात निकरती है, जिसमें समाज के हर वर्ग के लोग बड़ी संख्या में सामी है, उसकी विसेश्टा यह है, सिव जी की बारात एक समावेशी समूह की कलपना परादा है, पराया जब किसी की बारात निकलती है तो उसी वर्ग या उसी समधाय के लोग इकत्रे तोकर के बारात के प्रोसेशन में भागीदार बनते हैं, लेकिन शिव की बारात वो जो कलपना वेश्टा आपकी समावेशी कलपना है उस कलपना परादारी और समाज के हर वर्ग लोग उनको लगता है कि ये शिव जी की बारात जो है वो अपने ही इसमें अपने परिवार का ही शिव जो बने है वो अपने परिवार का ही दूना है हर कोई अपने को सिव से जोड़ता है उस पराद में सामिल होने के लिए साथ सज्जा की आवश्कता भी नहीं होती है ये सहज्टा ही बनारस को दूसरे सहरों से अलग करती है मेरा मानना है कि जिसने पर हम लोग चर्चा के लिए कत्रति ये कार का मायुजित हुआ है आर्श परारंब होने वाला है मेरा मानना है कि गंगा और हमारी संस्कति एक दूसरे पर आधारे को इनको अलग नहीं किया जा सकता एक दूसरे के पूरग है या यह हम कहें कि एक दूसरे का अस्तित तो एक दूसरे पर निल पर है इसी मां गर्णा का शुद्ध होना हमारे परियावरा की स्वक्षता का एक मात्पूर मापदन की है परसो हो गंगा आर्ति में हम सब ने गंगा की स्वक्षता के सम्रक्ष्ण और संबर्दन का संकल्ख भी लिए गंगा परियावरान और संसकति का सम्रक्षण और संबर्दन हमारे देश के दिकास का पात आए ऐसे महत्पूर विषय पर जिसको हम कहें कि सामाजिक सरोकार से सम्मझित विषय उस पर चर्चाथ आरोजन बहुत ही प्रासंगित है, सार्थक्त है और उप्रुप्रुप्रुप्रु इस विषय पर गहन मंथन दिरन पर होते रहे हैं एक मंथन से काम नहीं चलने बारा निरन्तरता, जिस गंगा की निरन्तरता को हम देखेंगे तो उस पर हमारी उसकी निर्मलता, आविरलता को बनाए रखने के लिए भी हमारी जे चिंतन है, मनन है वो भी निरन्तर होते रहने चाहिए और मैं समझता हूं कि ऐसे मंथनों से निकले अमृत से जन जन के कल्याण का मार्ग प्रसस्त होगा। इस आयोजन के लिए निरंतर अस्तित्त वाली विश्व की प्राचीनतम नगरी कासी से बहतर कोई और स्थान नहीं हो सकता। अता इस चर्चा को कासी में आयोजद करने के लिए मैं जागरन समूव की सराहना करता। देवी और सर्जनों, मैं स्वयम को भी मा गंगा की करूरों समतानों में से अपने को एक मानता हूँ। मेरा जन्म गंगा के किनारे बसे कानपुर दिहाद के एक गाउं में हुआ। मेरा बच्पन, छात्र जीवन और युवा वस्ता सभी गंगा के सानिते में ही गीते। गंगा के उद्गम इस्थल गंगोत्री की यात्रा करने का भी सवभाग मिला। और यहां तक की सन 2006 में मुझे कैलासमान सरोवर की यात्रा को सुवहसर मिला। जिसे एक प्रिछलित लोक मानता के अंसार गंगा का अद्रस उद्गम इस्थाल भी माना जाता है। लेकिन यह हमारा सानिद गंगा के साथ जो हमारा सानिद मेरा विफ्टिगत वो समात यहीं पर समात नहीं होता है। बिहार का जब मैं राजजिपाल था उसकी जब मुझे जिम्मेदारी मिली तो वहां भी मा गंगा के अंचन में काम करने का अवसर लगवग दो बर समय। लाजजवा का जब मैं सांसद था तो उस समय हरी द्वार में गंगा के किनारे इस्थित्कुष्ट रोग्यों के बच्चों के विकास और उत्थान के लिए जो विद्याले चल राती उस विद्याले में छात्रावास के निर्मार में अपनी सांसद निदी के एक बड़ी धन रासी का उप्योग करने का मुझे अवसार मिला मैं जब इन सभी घटनाओं को जोड कर देखता हूं तो मुझे लगता है कि गंगा की पवित्रता निर्मलता और अविरलता सदयू मेरे जीवन में मार्क दर्सन बाप्रेग्णा के प्रमप्सोत रहे हैं और आगे भी बने र अवित्रता का आर्थ है कि हम मन, बचन और कर्म से सुद्ध बने गंगा की निर्मलता का अभिप्राय है कि हम निर्मल हिर्दे के साथ हम सब लोग जीवन बिताएं और गंगा की अविरलता का तात्पर है कि बिना रुके हुए अपने जीवन पत्पर हम सतत आगे बढ़ते गंगा से जुड़ा ये संदेश पूरी मानवता के कल्यार के दुए है देवी और सज्जनों गंगा को किवल सिर्फ गंगा को किवल सिर्फ एक नदी के रूप में देखना परियाप्त नहीं है गंगा भारतीय संस्कृति की जीवन धरा है तता अध्यात्मों रास्था की संवाहिका है हमारे देश में ऐसी मानता है कि भारत की सभी नदियों में गंगा का आंसर है गंगा के प्रती अनुराद देश के उत्तर से दक्षण वा पूरव से पस्चिम तक हर जेगे प्राप्त अनेख स्धालूर भारत से गंगा जल ले जाकर विदेश की नदियों में प्रवाहित करते हैं और इसक्रकार उन नदियों को भी अपनी आस्था से जोड़ लेते हैं इतना ही नहीं आस्थावान लोग तो अन देशों की नदियों में भी गंगा का ही रूप देखते हैं मुझे याद है कि मैं अपनी मौरिसस यात्रा के दोरान मुझे वहाँ बसे भारत बासियों ने गंगा तालाप का दर्सन कराया संभूता आप लोगों में से भी किसी को जाने का आउसर मिला होगा का अईचा लगता है कि हमारे देश भासी जहां भी जाते हैं कैं वह अपने हइं रशें हुआ में घंगा खोलेकर जाते हैं और और वहां किसी ने किसी रूप में इस्थापित कर देख dope लेकिन गंगा की पवित्रता और गंगा कि महत्ता यहीं समाप्त है हम भारत वास्यों के लिए गंगा का इतना महत्व है कि यदि व्यक्ति डेथ वेड़ पर जब जाता है तो उसकी भी एक अंतिम एक्छा होती है कि गंगा जलकी एक बूंद यदि हमें मिल जाए मेरी जीवभा पर पड़ जाए तो शायद में सीधे स्वर्गे जाए एक कल्पना तो उसमें नहीं जाना चाहिता हूं उसकी सच्चाईए और उसके लिए लेकिन ये जो स्रधा है गंगा के प्रति वो इसको दर्साती है किस प्रकार गंगा ने भारत वासियों को विश्व के कोने कोने में मात्र भूमी के साथ साथ देश की संस्कृति और परंपरा के साथ जोड़ा है और ऐसे जोड़ा है कि जीवन जब प्रारंब होता है तब से और जीवन का जब अंत होता है तब वस्तुता गंगा भारत वा उनमें प्रमुक्ष पैचान का जो एक संभाहिका है वो है गंगा और यह जर्ण भावना ही लोगप्रिय गीप में समाहित है और परलक्षित भी होती है उसको उन्हें कहा भी है अपनी पैचान के लिए हम उस देश के बासी हैं जिस देश में गंगा बैठी एक गंगा का एक जीवन और आपके हर किसी के जीवन में एक ऐसा लगता है कि गंगा के बिना आँणा जीवन अधूरा है कही नकैसी न किसी रून में कोई भी ऊस व रूप को घंगा में से हमारा जुडाव दिखता ही है और कुछ नहीं होगा एक यदि मिलते जुलते भी पारस्पिरिक चिंतन मनन में भी यदि गंगा का नाम आता है तो लोगों को मैंने देखा है इतनी सर्था के कारण वो इसका गार से नमस्ता आता है गंगा के लगाओ एक एवल एक विसेश समुदाय या विसेश संपरदाय के लोगों के साथ नहीं जिला है हर भारत बासी के साथ जिला है यही विसेशता है मुझे बताया गया एक उलेख मुझे बताया गया कि गंगा के लगाओ के अदबुद उदारन बिस्मिल्ला खासाब के संस्पण्णों में पाए जाते हैं उनसे कई संगीत प्रेमी उन्हें मुंबई में बसने का अनुरोध किया करते हैं बहुत बड़े कलगाद थे जब मुंबई में अपना प्रदर्सन करते हैं तो उनको आगरे करते हैं किखा साब आप मुंबई में बस जाएं तो उनका उत्तर क्या था कि यहाँ तो बस जाओंगा कि मुझे आप वारा नसी से मुंबई तु ले जाओगे लेकिन मुंबई में गंगा कहां से लाओगे एक यह जो प्रस्णित अपने सुभ जिंदकों को जो संकेत देते थे उसमें बास्तविक्ता नहीं थी गंगा का क्या आर्थ है गंगा का क्या मात्थ है इस देश के हर भारत वासिटें देवे और सर्जनों गंगा तथा उसकी सायक नदियों का छेत्र देश के ग्यारे राज्यों में फैला गुआ है और इसे गंगा रिवर वेशन का नाम भी दिया एक आकलन के इंसार इस छेत्र में देश की 43 पृत्सर जंशंख्या निवास करती है यह सबसे घनी आवादी वाल ज़णा चेत्र भी इस सब्वेता को जलिये सब्वेता भी घा जा सकता है गंगा जल सच मुझ में जीवन जल है इसलिए गंगा रिवर बेसिन में जल संरक्षण करना तथा बाड़ वा कटान को कम करना दोनों ही जरूरी है इन दोनों देशियों के साथ गंगा की स्वक्षता और परियावरण के संरक्षण का लक्ष भी जोड़ा हुआ गंगा और परियावरण को ध्यान में रखते हुए संद 2015 में नमामी गंगे नामक एकी करत गंगा संरक्षण मिशन कारक्रम की सुरुआत की मुझे संतोस है कि सरकार द्वारा किये गए इस मिशन के अच्छे परणाम दिखाई देने लगे देकिन अभी हमने लक्ष हासिल नहीं किया गंगा को निर्मल बनाने के लिए रिशी केस से गंगा सागर तक बड़ी छमता के सीवेश टीट्मेंट प्लांट भी लगाएता रहे भारत के प्रधान मंत्री और वारानसी के हमारे सांसत्र प्रतिने दी श्री नरेन मोडी जी ने गंगा की स्वक्ष्टा और कासी के वैभो को बढ़ाने का बीड़ा उठाया तता इस दिशा में भागीरत प्रयास्पी किया आप सबको याद होगा कि असी गाट की सफाई करने के लिए प्रधान मंत्री ने स्वयंग फाउड़ा चला कर घाटों को स्वक्ष्ट बनाने के अभियान की सुरू आती थी ऐसा हमने विस उपे कहीं कोई प्रधान मंत्री ने देखा होगा और ना इस देश में कोई प्रधान मंत्री देखा मुझे बताया गया है कि बनारस के घाट अब तुलना आत्मक दिरिस्टी से काफी साफ सुथरे गंगा नदीवा घाटों तथा बनारस सहर में स्वक्ष्टा पर जोड़ देने के कारण ना केवल परियावरन सनरक्षण को बल मिला है बल कि परियाटकों के लिए बनारस की यात्रा और अधिक आनद दायक हो गए मात्मा गांदी को सन 1916 की बनारस की अपनी यात्रा के दोरान वेश्वनात मंदर की सक्री और गंदी गलियों को देखकर बहुत कस्ठ हुआ था वे इस बाद से भी छुब्द थे कि गंगा के किनारे बसे सहरों की सारी गंदगी गंगा में परवाहित की जाती थी मेरा भी अनबव है कि जहां मैं पला बढ़ा उस कानपुर सहर का उद्यों की कच्रा भी गंगा में पाहिया जाता था दसकों तक ही होता रहा है मुझे अब ये जानकर प्रसंदता होती है कि कानकुर की ट्रेनरी वा सीवे से निकलने वाले प्रदूसित जलको साफ करने और सहर के कूड़े कच्रे के समचित नस्तारों पर तेजी से काम किया जा रहा है देवी और सजुनुरू इस बार कासी विश्वनात मंदिर परिशर के नए स्वरूप एवं आसपास के छेत्र में हो रहे परिवर्तन को भी देखकर मुझे प्रशन नता होई जैसा कि मैंने कहा था विश्वनात मंदिर की सक्री गलियों और गंदी को देखकर गांदी जी वेथित हो गए थे अब परिस्थिती बदल रही है निकट भविस में ही मंदिर का एक भव्य स्वरूप देशवासियों के सामने होगा कासी विश्वनात मंदिर दथा आजपास के परिसर का ये नया सुरूप रानी अहलियावाई होलकर और महात्मा गांदी की आशाओं के अनुरूप होगा कासी का ये बदलता सुरूप अपनी पुरातनता को भी संजोए हुए है परन्तु पुरातनता का मतलब जड़ता नहीं है किसी भी देशवास समाज की जड़ता उसके लच्छे और पतन का कारण बनती है इसलिए बनारस के लोगों से मेरा आग्रह है कि पुरातनता और आधनिकता के बीच संपुलन स्थापित करे हमारी परंपरा में एक सुक्ती है चलती एकेन पादेन तिस्थती एकेन बुद्धिमान अर्थाद बुद्धिमान विक्ती का एक पैर आगे बढ़ता है और दूसरा पैर जमीन पर रहता है आगे बढ़ा हुआ पैर आधनिकता का है तथा जमीन पर टिका हुआ पैर हमारी परंपरा और प्राची निता का है निरंतर आगे बढ़ते रहने के लिए परंपरा और आदुनिक्ता के बीच सामंज़स का होना अनिवार है यही सामंज़स सस्टेनेवल डेबलप के लिए भी जरूर है गंगा को स्वक्ष रखना, परियावरण का संद्रक्षन करना और हमारी संस्कती और धरोहर को सम्रद बनाना केवल सरकारों का काम नहीं है बल्कि सभी देश बाचियों का सामाजी को और व्यक्तिगत दाइत भी है इस सोच को देश ब्यापी इस तर पर अपनाने और आत्पसाद करने की जरूरत है यह प्रसनता की बात है कि पिछले कुछ वर्सों के दोरान लोगों में जागरुपता बड़ी है अनेक संगटकों, विविनकार छेतर के लोगों, विसेश कर्मीडिया कर्मियों ने तथा गंगा के किनारे बसे ग्रामबाशियों ने गंगा की स्वक्षता के लिए सराहनी योगदान दिया है देवियो और सजरुन, बनारस में अध्यात्म, साहित्य और संगीत का अजबुद संगम रहा है आज से लगबख 26 सो वर्स पहले इसी छेत्र में इस्थित सारनात में गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम संदेश दिया था आदी संकराचार को कासी में ही ये ज्ञान प्राप्त हुआ था कि सभी प्राणियों में एक ही ब्रह्म ब्याप्त है इसी कासी में संथ रविदास और संथ कवीर से लेकर गोश्वामी तुल्ची दास तक की परंपरा ने साहित और अध्यात्म को विशालता दी रूरिवादी का विरोध किया तथा ज्ञान समता और श्रवहार्द का प्रकास पहलाया यहां के समरस समाज के तानेवाने को यहां के मल्ला, भुनकर और साधू संत बिसेश को रूप परदान करते रहे कासी देश के सरवाधिक भारत रतनों की जन विस्तिली वो कर्म बूमी भी रही है लाल बाधुर सास्त्री, डाक्टर भगवान दास, उस्ताद बिस्विल्ला खां और पंडित रवी शंकर बनारस में पैता हुए और यहीं उन्होंने अपनी प्रतिवा को तरासा इनके अलावा महामना मदन मुहन मालवीय ने बनारस को ही अपनी मुक्र कर्म इस्थली बनाया इस तरह आपके सहर के पांच भारत रतनों ने उतकर्ष्टता और राश्टर सेवा के अदभूत प्रतिमान इस्थापित किये और जिसका हम सभी जो वारान सी निवासी हैं हम सबको गौरव होना चाहिए हैं देवी और सजुनों हमारे देश के एक बहुत बड़े भाग में परियावरण और संस्कृति का संरक्षन वा संबर्दन तभी हो सकता है जब गंगा की धारा अविरल वा निर्मल बनी थे संत कबीर ने भी कहा था कि कबीरा मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर उसकी तुलना उन्होंने की यानि गंगा जलको ही निर्मलता की सबसे बड़ी कसोटी माना जाता था संत रविदाज भी पावन गंगा को ही मन की निर्मलता का आदर्स मानते थे इसलिए उन्होंने कहा था मन चंगा तो कठोती में गंगा पिछली पेड़ियों के लोग कासी में गंगा इसनान करने से पहले घर से इसनान करके जाते थे ताकि गंगा मैली ना हो इसलिए आज हम सबका दायत बन जाता है कि गंगा को एक बार फिर निर्मलता के उस इस्तर पर ले जाएं जिसका विबरन हम संत कभीर, संत रविदास तता प्राचीन काल के रिशी और मुनियों की बानी में पाते हैं उसी इस्तर की स्वक्षता को प्राप्त करने का लक्ष लेकर नमामी गंगे तता अन्मल अवियान चलाए जा ले देवी और सजनों, देश के एक प्रमुक समाचार पत्र समूद वारा आयुजित, इस फोरम में पत्रिकारता का उल्लेक सहज भी है और प्रासंगिक भी देश में पत्रिकारता के इतिहास पर दस्टी पात करने पर ये स्पस्ट होता है कि सन 1920 के बाद भारती पत्रिकारता पर गांदी जी का गहरा प्रवाव पढ़ा गांदी जी स्वयम भी पत्रकार थे गांदी जी के समकाली इन पत्रकारों में महावीर प्रशाद, दुवेदी, गड़ेश संकर विद्यार्थी बावु राव विश्णू पराड कर और मुंसी प्रेम चंद जैसे संपादा थे कासी में सक्री रहे बावु राव विश्णू पराड कर जैसे विभूतियों ने भारत की पत्रकारता को नए आयाम उन्होंने राश्ट्रपती, संसद और संविधान जैसे नए सब्दों से हिंदी को सम्रद दिखिया उनके समय में पत्रकारता का सतर इतना उंचा था कि उसे साहित्ering का ही अंग माना जाता उस पीडी की पत्रकारता के आधार पर आधार में राश्टिय और सांस्कृतिक उत्थान की भावना थी उन सभी ने भारतियता पर बहुत बल दिया था गांदी जी ने सन 1919 में यंग इंडिया में लिखा था मैं कोट करता हूँ कि देशी भासाओं के अख़वारों की कितनी ज़्यादा जरूरत मैसूस की जाती है मुझे यह सोचकर गर्व का अनभव होता है कि किसानों और मजदूरों के बीच मेरे पत्र के इतने अधिक पाटक है भारत की आवादी के 90 पृत्सत लोग इसी वर्ग के हैं अंग्रेजी पत्र-पत्र का हैं तो भारत की विशाल आवादी के इस अगात सागर का एक तट भर भी छूपाती अनकोट गांदी जी के इन विचारों के परिपेक्ष में दैनिक जागरन सहत भारती भासाओं में छपने वाले समाचार पत्रों की बढ़ती लोका प्रीता बहुत महात पोग है विभिन आकलों के अनुशार आज देश में सबसे अधिक पढ़े जाने वाले समाचार पत्र भारती भासाओं में छपते हैं और इसके लिए आप सब बधाई के पात साथ ही समाज और देश के प्रती आप सब की जिम्मेदारी और भी बढ़ गई है देवी और सजनों इस फोरम के जरिये सामाजिक सरोकार से जुड़े मुद्दों पर चर्चा करने और मुद्दों पर समाज को जिम्मेदारी का एसास कराने का दैनिक जागन समू का ये प्रियास अतियंत सराहनी है मुझे विश्वास है कि इस आयोजन में होने वाले विचार विमर्स से गंगा, परियावरण और संस्कृती के पारस्परिक सम्मंद के विशय में सजगता तथा सक्रीता बढ़ेगी मैं आशा करता हूँ कि चर्चाओं की ये सरंखला गंगा को स्वक्ष, परियावरण को बेहतर एवं संस्कृती को सम्म्रद बनाने में बहुत सार्थक और उप्योगी सिद्ध होगी धन्वाद जैहिद